Hey guys, welcome back to another video तो G.O. ने finally G.O. फाइबर लाँच कर दिया है जोस्तो G.O. गीगा फाइबर लाँच कर दिया है बहुत सारे प्लांस के साथ और सारे के सारे प्लांस इनके कमाल के हैं तो शुरुवात इसकी हो रही है सिर्फ 6,999 रुपीज के प्राइस से मतलब 700 रुपेस के प्राइस में आपको मिल रहा है 100 Mbps का स्पीड और जो मैक्सिमम है टाइटेनियम प्लान है वो है 8,499 रुपीज का जो मैक्सिमम प्लान है इसमें आपको 1 Gbps की स्पीड मिल रही है समझ सकते हैं दोस्तो 1 Gbps की स्पीड कितनी जादा है तो मुझे comment box में comment करके बताएए कि आपके पास कौन सा प्लान और मैक्सिमम स्पीड आपने अभी तक कितनी यूज की है दोस्तो या अपने घर पे या कहीं भी outside में ज़रूर से मुझे comment box में comment करके बताएए तो दोस्तो इस वीडियो में पूरी टेल्स आपको बताऊंगा जियो के तरफ से क्या-क्या offers दिये गए है फर्स सब्सक्रिप्शन 6 months का भी कुछ आफर है और annual सब्सक्रिप्शन का भी कुछ आफर है आपको सिर्फ internet ही नहीं, voice calling ही नहीं वीडियो conferencing call भी नहीं आपको TV भी मिल रहा है दोस्तो बहुत सारे कमाल के offers मिल रहे हैं दोस्तो तो बनेरी है हमारे वीडियो के साथ वीडियो को अंतक देखी आपको पूरी टेल्स बताऊंगा तो चलिए फड़ा-फड़ से वीडियो स्टार्ट करते हैं तो जो सबसे पहला प्लान है वो है ब्रॉंज प्लान 6.99 रुपीज का इसके शुरुआ सिर्फ 6.99 रुपीज रहोती है और आपको एक चीज बता दोस्तों कि इन सभी प्लान्स जो भी मैं आपको बताऊंगा उसमें GST Extra है दोस्तों तो यह ध्यार में रखें अगर 6.99 रुपीज इसकी प्राइस बताई जा रही है तो उसमें GST भी लगेगा और वो GST कितना होगा यह अभी confirm नहीं है लेकिन इसमें GST भी ज़रूर लगेगा तो दोस्तों सबसे पहला प्लान जो है वो है ब्रॉंज का 6.99 रुपीज इसकी प्राइस है दोस्तों और इसमें हमें 100 Mbps का स्पीड मिलेगा 100 Mbps मेंज मेगा बीट्स पर सकेंट नॉट बाइट्स तो यह ध्यार में रखें दोस्तों तो 100 Mbps का स्पीड इसमें हमें मिलेगा और इसकी जो लिमिट है वो 100 GB तक है कहने के लिए तो यह unlimited है लेकिन इसमें जो लिमिट है FUP लिमिट जो fair use policy होती है उसकी लिमिट 100 GB है और शुरुआत में आपको 6 months तक इसमें offer दिया जा रहा है 50 GB और मिल रहा है दोस्तों यानि कि आपको total 150 GB मिलता है 699 रुपीज के price में bronze में जो next plan है वो है silver plan जिसकी कीमत 849 रुपीज है और इसकी speed 100 Mbps है और उसमें जो हमें मिलता है total data use करने के लिए 200 GB का और plus शुरुआत के 6 months के लिए 200 GB extra मिल रहा दोस्तों first 6 months के लिए जोस्तों जो extra मिल रहा हमें 200 GB plus 200 GB मतलब total 849 रुपीज में आपको 400 GB का 100 Mbps का speed मिल रहा है दोस्तों और इसके साथ में आपको सारे offers और मिलेंगे जो की unlimited voice calling है जो next plan है वो है gold plan जिसकी कीमत 1299 रुपीज है और इसमें हमें जो speed मिलती है वो है 250 Mbps की और इसमें जो data मिलता हमें वो 500 GB का मिलता है और जो extra data मिल रहा है 6 months के लिए offer में free वो 250 GB का data मिलता है दोस्तों और इसकी speed 250 Mbps है तो जिस तरह से price बढ़ रही है उसी तरह से speed भी बढ़ रही है तो यह आप ध्यान में रखे जितनी ज़्यादा price रहेगी उतनी ज़्यादा speed और आपको data जो data का limit है F.U.P वो ज़्यादा मिलता है दोस्तों और F.U.P खतम होने के बाद जो speed आपके internet unlimited ही रहेगी लेकिन जो speed है वो कम हो जाएगी तो वो कम हो करके 100 MPS के अगर plan है तो कम हो करके 1 MPS पे आ जाएगी नेक्स्ट जो plan है वो है diamond plan जो diamond plan है उसमें price उसकी है 2499 रुपीज और इसकी जो speed है वो 500 MPS की है और इसमें जो हमें data मिल रहा है वो 1250 GB का मिल रहा है जी हाँ दोस्तों और इसमें 250 GB का extra data भी मिलेगा यानि कि total आपको 1.25 TB से भी ज्यादा data मिल रहा है आपको for 6 months के लिए दोस्तों ये बहुत अच्छा offer है सिर्फ 2499 रुपीज के price में आपको इतनी ज्यादा speed और इतनी ज्यादा data मिल रहा है ये कमाल हो गया दोस्तों और नेक्स प्लान जो है वो है platinum plan जिसकी price 3900 रुपीज रखी गई है और इसकी जो speed है दोस्तों वो 1 GB PS की speed है और इसमें हमें 2500 GB का data मिलता दोस्तों मतलब 2.5 TB समझ सकते दोस्तों 2.5 TB कितना ज़ादा होता है मैं तो कितना भी use कर लूँ मेरे सारे devices मिला करके भी hardly 500 GB तक जाता होगा एक मन्त का उससे यादा नहीं जाता है और जो final plan है दोस्तों है titanium plan तो titanium plan की price है 8,499 रुपीज इसमें हमें 1 GB PS की speed मिलती है और 5000 GB का data मिलता है तो 5000 GB यानि की 5 TV लगभग का data मिलता है और ये बहुत ही जादा है दोस्तों हलाकि इसकी price भी काफी जादा है 8,499 रुपीज सब लोग effort नहीं कर सकते हैं ये उनके लिए जो commercial purpose के लिए यूज करते हैं अब पता नहीं उनको commercial purpose के लिए allowed है की नहीं लेकिन ये G.O. तो सभी के लिए है तो हो सकता है उनको भी काफी useful होगा तो अगर आपके पास बहुत सारे devices है या कोई बड़ी area में आपको Wi-Fi का access चाहिए नेट स्पीड चाहिए बहुत ही high speed नेट चाहिए तो उननों के लिए 8,499 रुपीज का plan है 1 Gbps की speed है और 5 TV का डेटा है बहुत ही जाद है दोस्तों और इसके साथ साथ हमें free voice calling मिलेगा वीडियो calling का feature मिल रहा है free video TV calling का भी feature मिल रहा है क्योंकि आप TV में भी camera लगा करके और आप video calling कर सकते हैं क्योंकि इसके जो speed है वो बहुत ही जाद है दोस्तों और इसके features की बात करें दोस्तों इसमें हमें device security अप्टू 5 devices मिल रहा है और जो की powered by not on है और इसमें हमें VR experience भी मिल रहा है इसमें welcome offer में दिया गया है कि Jio home gateway भी आपको मिलेगा साथ में basically यह Jio home gateway जो है वो एक router ही है router मिलेगा आपको free में और आपको इसके साथ Jio 4K setup box भी मिलेगा अगर आप higher plan के लिए long term के लिए opt करते हैं तो आपको Jio 4K setup box भी मिलेगा जो की 4K TV में चलने के लिए काफी बढ़िया रहेगा दोस्तों और OTT apps आपको मिलते हैं OTT apps मतलब over the top apps जैसे की Jio Cinema Jio Savan और बहुत सारे OTT apps आते हैं वो आपको मिलेंगे इसमें subscription उसके limited subscription रहेगी और जो annual plan अगर आप लेते हैं तो उसमें आपको annual subscription भी मिलेगा OTT apps के और payment की बात कर दोस्तों तो आपको 2500 रुपीज one time payment देना होगा जिसमें security deposit है आपको 1500 रुपीज means 1500 रुपीज security deposit है और 1000 रुपीज का non-refundable installation charge है तो दोस्तों यहाँ पे आपको payment 2500 करना पड़ेगा initial में जिसमें कि आपका non-refundable installation charge भी included है और आपका security deposit भी included है और यहाँ पे कमाल की बात यह है दोस्तों कि यहाँ पे आपको TV भी मिल रहा है gold plan के ओपर जो भी आप annual plan लेते हैं annually payment करते हैं तो वहाँ पे आपको free TV मिलेगा और आपको 32 inch के इसमें TV भी मिल रहा है HD TV और gold और diamond में आपको HD TV मिलेगा और platinum plan अगर आप लेते हैं तो 32 inch के HD TV मिलेगा और titanium plan अगर आप लेते हैं जिसके कीमत 8,499 रुपीज है और आप annually pay करते हैं means 8,499 रुपीज इंटू 12 लगबग 1,2,000 रुपे आते हैं दोस्तों तो 1,2,000 रुपे आप one time payment करते हैं तो आपको 4K TV मिलते हैं जिसकी price लगबग 45,000 रुपीज शो की जारी है तो यहाँ पे annual subscription में काफी ज़्यादा फाइदा है आपको और TV भी मिल रहा है लेकिन पता नहीं सभी लोग इसे afford कर सकते हैं की नहीं मेरे हिसाब से तो जो normal plans है वो भी काफी है दोस्तों आप अपने जरुरत के हिसाब से जरुर से देख सकते हैं और यहाँ पे कमाल का जो offer दिया गया है वो है long term plan का जिया दोस्तों अगर आप long term plan के लेते हैं तो आपको जो data मिल रहा है वो double data मिलता है दोस्तों और अगर आप 6 months के लिए plan ले रहे हैं तो आपको 50% extra data मिल रहा है और 3 months के अगर आप एक बार में plan लेते हैं तो आपको 25% extra data मिलता है तो यहाँ पे Jio ने कमाल कर दिया है Jio Giga Fiver में बहुत सारे offers आया है और details आप देख सकते हैं picture में काफी सारे details हैं आपे आप देख सकते हैं reference के लिए और Jio.com website पे जाकर आपके आपके देख सकते हैं क्या क्या details है की दोस्तों और यह आपके location में available है की नहीं यह भी आप चेक करने के लिए Jio के website खोल करके आप देख सकते हैं और वहाँ पे जल्दी सजाकर आप register भी कर सकते हैं कि आपके area में यह आया है अभी की नहीं या कब से available होगा आपके area में इसका जो range है वो है की नहीं दोस्तों और मैं आपको बता दो दोस्तों कि जो set of box है वो आपको easily available होगा लेकिन यह भी भी live TV का कोई option नहीं है live TV अभी available नहीं होगा और जो first show का जो system आने वाला है वो इस साल launch नहीं होगा और वो 2020 से शुरू होगा तो आप जल्दी से जाकर करके geo.com पे आप बिल्कुल से plan देख सकते हैं और आपके area में available है की नहीं यह भी आप check कर सकते हैं तो बस इस वीडियो में इतना ही था तो almost मैंने सारी details बता दी है आपको geo gigafiver plan को लेकर के तो फिर भी अगर आपको कोई सवाल या सुझाव हो या इसके regarding कोई question हो तो आप बिल्कुल से comment box में comment करके पूछ सकते हैं और हमें यह भी जरूर बताएं दोस्तों कि आप में से कौन कौन आप में से कितने लोग इसको लेने वाले हैं geo gigafiver को try करने वाले हैं जो कि जो इसकी speed है ना 1GBPS की वो experience करना बागी है दोस्तों अभी तक मैंने भी 1GBPS का speed कभी use नहीं किया है तो देखते हैं यह कब हमारे पास आता है और क्या हमारे area में यह कब available होता है तो आप भी जाए दोस्तों website पर चेक किजिए कि क्या यह आपके area में available है या नहीं है तो दोस्तों इमित करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like करें, share करें और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले मैं ऐसे तरह साथ के लिए नहीं वीडियो जाता रहूँगा और आपको अपडेट करता रहूँगा तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धनवाद दोस्तों मिलता हमसे फिर next वीडियो में तब तक के लिए खुश रहें, सलामत रहें, बाई, जैहिंद